तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, zhou Yuan ये कितना भी प्रयास कर ले, जियाटू के सामने फिलहाल कुछ भी नहीं था। और जियाटू इस दौरान अपने सेक्रेड प्यूपिल का पावर स्टेरी स्पेस लॉन्च कर देता है और युवान के वो जो रेनबो लाइट अटैक रहते हैं उन्हें भी ये डिसॉल्व कर देता है। अब आगे इधर zhou Yuan ये जो स्टेरी स्पेस था इसमें कैप्चर्ड हो जाता है और इसे ऐसा फील होता है मानो इसका बॉडी इस प्रेशर को झेल ना पा रहा हो। खून हर जगह से बाहर निकलने लगता है। zhou Yuan यहाँ पर हेवनली पनिशमेंट लॉ डोमेन को एक्टिवेट कर लेता है, पर फिर भी ये स्टेरी स्पेस बहुत ज़्यादा ही पावरफुल था। इवन युवान का जो डोमेन था वो भी अब वीक होने लगता है और कोई भी अगर देख के कहे तो युवान इस समय एक होपलेस सिचुएशन में था, मतलब कोई भी इसके पास कार्ड था ही नहीं। अब सभी की नजरें स्टेरी रिवर पे थी जिसके अंदर युवान फंसा हुआ था और सेक्रेड रेस वाले हंस रहे थे। समय बीतते जाता है और zhou Yuan ऐसा लग रहा था मर ही जाएगा, यानी बॉडी अब इसकी कोरोड हो रही थी, चमड़ी उखड़ने लगती है। और जियाटू हंस के कहता है तुम बहुत ट्रेजिक दिख रहे हो, मैं भी देखना चाहूंगा तुम मेरे इस स्टेरी रिवर में कब तक कब तक बच के रह पाते हो। और जैसे ये बोलता है युवान का जो हेवनली पनिशमेंट लॉ डोमेन था जो कि इसको प्रोटेक्ट कर रहा था ये भी अब गायब हो जाता है। युवान इस दौरान फ्लेम डेविल ग्रीनवुड मार्क ताकि इसकी बॉडी जनरेट होती रहे और स्ट्रांग बनी रहे, हर एक पावर जो इसके पास था सबको ये यूज कर देता है। पर शायद ये काफ़ी नहीं था, चमड़ी उखड़ रही थी, इंजरीज और सीरियस होते जाती, खून लगातार बह रहा था और जियाटू खुश था। और इस दौरान ये बाकी जो पांच हेवंस के लोग थे इनकी तरफ देखकर कहता है तो ये था ना तुम्हारा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हेवनली सन का बंदा, अभी भी चीटी है मेरे सामने। कैप्टन बाई वगैरह बहुत निराश थे क्योंकि ये जानते थे अगर युवान कर सकता था तो कुछ कर सकता था, ये तो उतने काबिल भी नहीं। इधर वू याओ को दिखाया जाता है जो कि कहती है तुम मर कैसे सकते हो, मैंने अभी तुम्हें हराया भी नहीं है, ये मन में कहती है। सु यूवे काफ़ी नम थी और सोच रही थी मैं यूजलेस हूँ कि his highness का हेल्प भी नहीं कर सकती। जाओ Muchen को भी गुस्सा आ रहा था कि zhou Yuan तुमने मुझे हराया था, मैं ये मान नहीं सकता कि तुम आज यहाँ पे ख़त्म हो जाओगे और मुझे अभी सेक्रेड रेस के बहुत लोगों को खाना है और मैं मरना नहीं चाहता हूँ। जियाटू अभी भी हंस रहा था कि zhou Yuan तुम्हारे ये चीटी जैसे लोग ये अभी भी सोच रहे हैं कि तुम बैटल को बदल सकते हो, पर शायद इन्हें पता नहीं इस फॉर्मेशन में जो एक बार आ गया उसको ये फॉर्मेशन निगल जाता है और किसी को तुम्हारे बाहर पता भी नहीं चलेगा कि तुमने इतना बड़ा कारनामा भी किया था। zhou Yuan की जो बॉडी थी मानो इसमें से ब्लड गायब हो रहा हो। जियाटू इस दौरान सरप्राइज होता है क्योंकि इसको लगता है कुछ तो गड़बड़ है, पर फिर भी ये बोलता है डाई, और जो स्टेरी रिवर का पावर था ये युवान की तरफ बढ़ाने लगता है। सबको लग रहा था इस पावर से युवान खत्म हो जाएगा, पर युवान के बॉडी में एक अलग मूवमेंट अभी हो रहा था। ये अपने चमड़ी को, ब्लड को जला रहा था, बॉडी को जला रहा था क्योंकि ये इसका आखिरी तरीका था, और बोल रहा था बाहर आओ। यह पुकार रहा था कांगजुआन सेंट स्टैम्प के चौथे रून को, जो कि आज तक इसकी बॉडी में तो है पर युवान भी उसको फील नहीं कर पाया था और युवान को नाम भी नहीं पता था। और आज समय भी था क्योंकि युवान एक खतरनाक डेंजर में है।
ये जानता था जो चौथा सेंट रून है उसका स्पिरिचुअल इंटेलेक्चुअल लेवल बाकियों से काफ़ी हाई है, और युवान जानबूझ करके अब अपने ब्लड वगैरह को जला रहा था ताकि फोर्थ सेंट रून बाहर आए। और ये कहता भी है कि बिग ब्रदर आप मेरी बॉडी में लंबे समय से रह रहे हो, कुछ तो करो, रेंट वगैरह तो देना ही पड़ेगा। और जैसे युवान ये बोलता है इसके डिवाइन ड्वेलिंग में एक लाइट चमकने लगती है। इधर वो जो स्टेरी रिवर का पावर था युवान को घेर चुका था। सभी लोग अपनी आंखें नीचे करने लगते हैं। सेक्रेड रेस वाले हंस रहे थे। जियाटू के भी चेहरे पर एक स्माइल था और ये सोचता है इसको मारने के बाद ये जो भी लोग हैं पांचों हेवेंस के, इनको मार करके ब्लड जेनेसिस पिल बना लेंगे। तभी अचानक से ये कुछ तो देखता है युवान के आसपास एक सांप के जैसा चीज मानो लहरा रहा हो, और ये शॉक्ड हो जाता है क्योंकि वहां पर अभी भी युवान खड़ा था एकदम ऐसा मुंडी नीचे करके। अगर किसी ने ड्रैगन बॉल देखा है तो गोकू जब पहली बार सुपर सैयन बनता है कुछ वैसा वाला पोस्चर था। और बड़ी बात यह थी जो स्टेरी रिवर का पावर था युवान के आसपास तो था पर उसके करीब नहीं जा पा रहा था, और धीरे धीरे वो गायब हो जाता है वो पावर। लोग भी इस चीज को देखते हैं और हैरान थे, इनकी उम्मीदें जो खत्म हो रही थी फिर से एक बार जाग उठती है। लोग यही सोच रहे थे, सैक्रेड रेस वाले खास करके, ये बंदा मर क्यों नहीं रहा है। जियाटू भी थोड़ा सा अब हैरान था और कहता है ये ट्रिक्स खेलना बंद करो। इसकी आंखों में किलिंग इंटेंट और ज्यादा जागता है और फिर से ज्यादा पावर इकट्ठा करके ये युवान की तरफ भेजता है। युवान इस बार अपने मुंह को खोलता है, स्टेरी रिवर का जो पावर था इसकी तरफ बढ़ रहा था। मानो युवान ने गला क्लियर किया था और उसमें से फिर एक फ्लेम बाहर निकलता है। फ्लेम दिखने में नॉर्मल था, लेकिन जहां से भी ये फ्लेम गुजरता है मानो वहां की चीजें भाप बन के उड़ जा रही थी। जियाटू हैरान था, पहले ये शौक था पर अब ये डर चुका था। पूरा स्टेरी रिवर गायब हो जाता है और जियाटू इस फ्लेम को पहचान चुका था। ये था लेजेंडरी सेंट फ्लेम जो कि नॉर्मली सेंट एक्सपर्ट्स के पास होता है, पर युवान के पास कैसे? हेवनली सन स्टेज का बंदा इस लेवल तक कौन है ये? हालांकि फायर छोटा था पर हेवनली सन स्टेज के लिए ये नेमेसिस माना जा सकता है, यानी मृत्यु का कारण। जियाटू को गुस्सा आ रहा था कि zhou Yuan तुम बहुत फियर्स हो, तुमने अपनी बॉडी को, स्पिरिट को, ब्लड को जला दिया, जेनेसिस की को जला दिया ताकि तुम सेंट फायर बना सको। तुम वैसे भी अब मारे जाओगे, लेकिन फिर भी सेंट फायर बनाया कैसे ये इसे नहीं समझ में आया। और जब ये सेंट फायर बनाया तो युवान को खुद जल जाना चाहिए था, पर यह अभी जिंदा था। और जियाटू भी कहता है मानना पड़ेगा, आज तक मैंने जितने लोगों से फाइट किया तुम बहुत अलग हो, तुम्हारा फ्यूचर काफी बड़ा था पर तुमने खुद को जला दिया। अब जियाटू पीछे हटने लगता है। zhou Yuan भी बदले में कहता है तुम्हारा सैक्रेड रेस बहुत एरोगेंट है और मेरा तो ओपिनियन यही है कि सैक्रेड रेस को अब यहीं पे खत्म होना पड़ेगा, क्योंकि युवान ने लगभग अपना लाइफ सेक्रीफाइस कर दिया है, तो ऐसे तो इन्हें ये जाने नहीं देगा। जियाटू भी कहता है और अगर तुम स्पिरिट फायर ज़्यादा यूज़ किए तो तुम्हारा स्पिरिट भी डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तो तुम कभी भी जिंदा भी नहीं हो पाओगे। पर युवान को फर्क नहीं पड़ता है। अब ये जो फ्लेम था अचानक से गायब हो जाता है, यानी जियाटू की तरफ बढ़ने लगता है। जियाटू समझ जाता है, ये तुरंत ही sacred pupil art divine galaxy armour को यूज करता है ताकि अपने आसपास एक बैरियर बना सके। तो जो सेक्रेड प्यूपिल का पावर था अब उसे यूज कर रहा था अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए। पर जैसे सेंट फायर इसका डिफेंस के करीब पहुंचता है, इसका डिफेंस भी गलने लगता है। जियाटू फील कर सकता था कि अब ये मारा जाएगा।
और ये सोच रहा था, मुझे लगा नहीं था कि ये बंदा मुझे मार सकता है, नहीं तो मैं इसे पहले ही मार देता। पर यह भी जानता था मैं तो मर रहा हूँ, पर zhou Yuan भी मर जाएगा क्योंकि अपने ब्लड वगैरह को यूज़ कर चुका है। पर युवान को फ़र्क नहीं पड़ता है। जियाटू यहाँ पर एक जगह क्रॉस लेग्ड होकर बैठ गया था ताकि सेंट फायर को डिसॉल्व कर सके। सेक्रेड रेस वाले भी अब पैनिक करने लगते क्योंकि जियाटू का आर्मर डिस्ट्रॉय हो चुका था। अब कोर एरिया zhou Yuan के पास था। अब zhou Yuan अगर बाउंड्री को रिवर्स करेगा तो सेक्रेड रेस के लोग मारे जाएंगे। पर इस समय जो पांचों हेवेंस के लोग थे वो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन के साथ zhou Yuan को देख रहे थे। आंखों में एक तारीफ का वो भाव था और सभी लोग अपने चेस्ट पर अपना हाथ रखते हैं और जो पुराने समय में किसी महान लोगों को ग्रीट किया जाता है वैसा हाथ छाती पे रख के मुंडी को नीचे झुकाना, क्योंकि युवान ने ऐसा काम किया था कि पांचों हेवन में ये फेमस तो होने ही वाला था। zhou Yuan यहाँ पर फ्लैग लगा देता है और उसके बाद जियाटू की तरफ स्माइल करता है कि माफ़ करना, सिचुएशन मैंने बदल दिया है। अब जैसे सिचुएशन रिवर्स होता है, सेक्रेड रेस के लोग पैनिक करने लगते हैं क्योंकि बाउंड्री पलट रही थी और मानो डेथ बदल में बदल चुकी हो, यानी इन लोगों को निगलने लगती है क्योंकि बाउंड्री को ऐसे बनाया ही गया था। इनका प्लान तो उल्टा था कि ये पांचों हेवेंस की टीम को निगलने वाले थे, बट सिचुएशन बदल चुका था। तो बारी इनकी थी, शिकारी खुद अब शिकार बन चुका था और धीरे धीरे सेक्रेड रेस के लोग अब मारे जाने लगते हैं और वहीं पांचों हेवेंस के लोगों का रेस्पेक्ट जो था, जो था zhou Yuan के लिए और बढ़ने लगता है क्योंकि चारों तरफ खून का होली मानो चल रहा हो। जियाटू फिर से चिल्लाता है कि हमारा सेक्रेड रेस तुम्हें छोड़ेगा नहीं जो तुम अभी कर रहे हो। zhou Yuan भी हंस के कहता है ये बैटल तो लाइफ और डेथ का था, तो क्यों कोई बोलेगा। जियाटू समझ चुका था कि zhou Yuan किसी को नहीं छोड़ने वाला, इसकी बॉडी वैसे भी, स्पिरिट वैसे भी गायब होने वाली है। अगर कोई लॉ डोमेन का बंदा होता या उसके ऊपर का तो ही इसको बचा सकता था और यहाँ पर कोई आ नहीं सकता, तो ये मारा तो जाएगा। ये देख रहा था इसके लोग भी मर रहे थे। ये एक ब्लैक रिंग सा बनाता है और इसमें कई सारे लोगों को जो इसके सेक्रेड रेस के थे उन्हें भेज देता है, मतलब कुछ लोगों को ये बचा लेता है और ये ब्लैक रिंग एक अलग डोमेन में ट्रांसफर हो जाती है। ये भी इसे किसी ने दिया था जो कि एक सैक्रेड ऑब्जेक्ट था। अब ये बंदा इतना होशियार था कि इस डोमेन में ये भी जा सकता था, पर सेंट फायर है तो ये वैसे भी नहीं बचेगा। इसे मालूम था कि ये बहुत पावरफुल है, पर फिर भी इसने कि मान लो मैं हार गया तो तो हर एक प्लान को लेकर आया था, बट अफसोस ये zhou Yuan से टकराया था। और zhou Yuan ये मानता भी है इस बंदे के पास हर एक चीज़ का बैकअप प्लान है, ये बहुत शातिर था। जियाटू की आधी बॉडी अब गायब हो चुकी थी, पर जियाटू अभी भी कहता है तुमको क्या लगता है तुम जीत गए? ये जो GuYuan का बैटल है ये चार भागों में डिवाइडेड है और तुम जो एंसेस्ट्रल की इकट्ठा करने वाले हो वो बस बीस परसेंट है, बाकी अस्सी परसेंट ऊपर के लोगों पर निर्भर करेगा। zhou Yuan समझ रहा था कि जियाटू इसे प्रोवोक कर रहा है, पर इसे फर्क नहीं पड़ता। जियाटू भी हंस रहा था कि पहले तुम मरोगे zhou Yuan, तो मैं अभी यहाँ पर रहूंगा, तुम्हें देखूंगा मरते हुए।
zhou Yuan इसे इग्नोर मारता है और जो कोर का मेन एरिया था जहाँ पर ब्लैक होल था एक, ये उधर की तरफ जाने लगता है जहाँ पर वो नौ वेन्स थे एंसेस्ट्रल की गया, क्योंकि युवान का अंदाजा था कि वहीं पर इसे एंसेस्ट्रल ड्रैगन फ्लैश मिल सकता है जिससे yaoyao को जिंदा किया जा सकता है। और शायद इसका थोड़ा सा हिस्सा युवान भी अब सोच रहा था कि खा के देख ही लेता हूँ, वैसे भी मरने वाला हूँ। अब कैप्टन भाई, सुयुवे, बाकी लोग बहुत चिंतित नजरों से युवान को देख रहे थे कि वो उम्मीद ढूंढ रहा है कि कैसे जिंदा बच जाएगा, नहीं तो जैसा जियाटू ने कहा है ये भी मारा जाएगा। zhou Yuan अंदर जाता है और सेंट डिकोडर रून को एक्टिवेट कर देता है। पहले तो नो वेन्स को देखता है, पर फाइनली इसे एक वहां पर मैटर मिलता है जो कि एंसेस्ट्रल ड्रैगन फ्लैश था, और इसकी मदद से, और लालटेन तो है ही पहले इनके पास, yaoyao को जगाया जा सकता है। इसके इमोशंस इस समय चरम पे थे, पर पहले खुद को भी बचाना था। अब ये जो एंसेस्ट्रल ड्रैगन फ्लैश था, सभी जो नौ वेन्स थे उनमें मिक्स था, तो ये जो डेरिवेशन बाउंड्री थी उसके सक्शन फोर्स को यूज करता है और एक जगह इकट्ठा करने लगता है। पूरा काम जो बाउंड्री का था वो युवान यूज कर रहा था, जबकि था ये सेक्रेड रेस का। एंसेस्ट्रल ड्रैगन फ्लैश इकट्ठा तो हो चुका था, पर इसमें एक मिस्टीरियस पावर था जो कि युवान फील कर सकता था। और इस समय इसकी बॉडी में जो वर्ल्ड सबडूइंग हेवनली ड्रैगन की है, जो कि एंशिएंट ड्रैगन गॉड से ही निकली है, उसमें भी एक वाइब्रेशन होने लगता है। यह समझ जाता है वाइब्रेशन मतलब कि यह एंसेस्ट्रल ड्रैगन फ्लैश ही है। तभी दो चीज़ें जो सेम सोर्स से निकलती हैं ऐसा रिएक्ट करती हैं। पर युवान इसे कैसे खाएगा, क्योंकि इसे लॉ डोमेन एक्सपर्ट के लोग ही या उसके ऊपर के लोग पचा सकते हैं, बट फिलहाल इसके पास चॉइस था नहीं। जियाटू हंसता है कि तुम एंसेस्ट्रल ड्रैगन फ्लैश की मदद से खुद को बचाना चाहते हो, तुम पागल हो, क्योंकि इसे ये सब बारों में पता था कि कोई इसे पचा नहीं सकता जब तक वो मिनिमम लॉ डोमेन लेवल पे ना हो। zhou Yuan ज़्यादा सोचता नहीं और इसका थोड़ा सा हिस्सा निकल जाता है, पर जैसे से निकलता है मानो एक ऐसा पावर जो कि इसकी बॉडी को ही डिस्ट्रॉय करने लगा हो। इसको फील होता है ये अपने एंशिएंट ड्रैगन स्क्रिप्चर को एक्टिवेट कर चुका था ताकि इस पावर को पचा पाए, बट ड्रैगन फ्लैश का पावर ज़्यादा था क्योंकि युवान अभी काफ़ी वीक था, तो ड्रैगन स्क्रिप्चर के पूरे पावर को ये यूज़ नहीं कर सकता था। लोग देखते हैं युवान का चेहरा ऐसा चमड़िया फिर से उखड़ने लगती है तो और ज़्यादा निराश हो जाते हैं। सुयुवे रोने लगती है, वैसे भी ये इंजर्ड थी तो आगे भी नहीं बढ़ पा रही थी। वो याओ फिर से कहती है कि zhou Yuan तुम यहाँ पर मर नहीं सकते, मुझे तुमसे सेक्रेड ड्रैगन ब्लेसिंग्स लेना है। अब जाओ Muchen समझ चुका था, ये बोलता है ठीक है zhou Yuan जाओ तुम, अब हेवनली सन स्टेज में मैं सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बन जाऊंगा। वहीं जियाटू हंस रहा था कि चलो मेरे से पहले ये मारा जाएगा, अब तो इसे कोई सेंट एक्सपर्ट भी नहीं बचा सकता। zhou Yuan की बॉडी अब टूटने लगती है, पहले इसके हाथ फिर पैर, अब ऊपर की भी बॉडी गायब हो रही थी। पेन नहीं हो रहा था बट ड्रैगन फ्लैश इसको खत्म कर रहा था क्योंकि इसका will power बहुत स्ट्रांग होता है और zhou Yuan अभी भी ह्यूमन है। और zhou Yuan तैयार था कि जो होगा देख लिया जाएगा, और इसलिए इसने सु युए को पहले ही बताया था कि अगर मुझे कुछ हो गया तो यह ड्रैगन फ्लैश तुम्हें किसको देना है, क्योंकि yaoyao की स्टोरी यह बता चुका था। और ये मन ही मन अब कहता है yaoyao शायद मैं तुम्हें जिंदा होते हुए देख नहीं पाऊंगा। पर तभी अचानक से कुछ तो होता है, इसके दिल में एक पर्पल कलर का सब्सटेंस था जो कि अचानक से चमकता है।
युवान की बॉडी जो कि अचानक से गल रही थी अब धीरे धीरे मानो रुक सी जाती है। युवान भी सब्सटेंस को फील तो करता है और ये सब्सटेंस एंसेंट ड्रैगन फ्लैश के पावर से जाकर टकराने लगता है। इसे याद आता है कि जब ड्रैगन रिजेंटमेंट पॉइजन इसकी बॉडी में सप्रेस कर रही थी yaoyao, तो एक पर्पल सब्सटेंस भेजी थी। इसने पूछा भी था पर उसने बताया नहीं था। युवान की बॉडी अब डिस्ट्रॉय नहीं हो रही थी, नीचे के पैरों तो कट गए थे, हाथ वगैरह, पर अभी ऊपर की बॉडी बची थी। जियाटू हैरान था ये रुक कैसे गया कि यार मैं अच्छे से खुश था मरने से पहले, पर ये बंदा। अब zhou Yuan के चेस्ट पर वो पर्पल गोल्ड कलर का लस्टर और ज़्यादा चमकने लगता है। एंसेस्ट्रल ड्रैगन will और इस सब्सटेंस में फाइट होता है और दोनों गायब हो जाते हैं, यानी एक्सप्लोड कर जाते हैं। इवन zhou Yuan की बॉडी भी एक्सप्लोड कर जाती है। पर इस समय एक मिस्टीरियस रिंग ऑफ लाइट चमक रही थी जो कि युवान की बॉडी जो कि ऐसा बिखर चुकी थी धीरे धीरे उनको जोड़ने लगती है और युवान फिर से ह्यूमन के शेप में आ जाता है। पर इस बार इसकी बॉडी रिकवर तो हो चुकी थी पर चेंजेस काफ़ी आ चुके थे। बॉडी एकदम क्रिस्टल क्लियर जैसी दिख रही थी, एक कलर चमक रहा था। अगर युवान एक मुक्का मारे तो पूरा स्पेस डिस्ट्रॉय हो जाए, ऐसा पावर आ चुका था। अब ये जियाटू को आराम से एक पंच में हरा सकता है। युवान हैरान था कि इसकी बॉडी अब सेंट ग्लास बॉडी बन चुकी है और कैप्टन भाई तो और ज़्यादा कि मैंने इतना मेहनत किया और ये बंदा। जियाटू तो बस शाहरुख जैसी आवाज़ में हकलाने लगता है कि कैसे, और zhou Yuan हंस के कहते हैं क्योंकि जो yaoyao पे भरोसा करते हैं वो हमेशा जिंदा रहते हैं। जियाटू को समझ में नहीं आता है कि ये बंदा क्या बोल रहा है। बस इसे ये नहीं समझ में आ रहा था कि एंसेस्ट्रल ड्रैगन का विल जो कि एक सुप्रीम गॉड थे, ये बंदा कैसे डिस्ट्रॉय कर सकता है, कैसे मिटा सकता है। इधर जियाटू को फाइनली गायब हो जाता है। सैक्रेड रेस में हेवनली सन स्टेज का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बंदा मारा जा चुका था। पांचों हेवंस वाले अब काफी खुश थे। सभी को पता था युवान नहीं होता तो शायद आज लोग यहाँ पर होते भी नहीं। युवान भी सबकी तारीफ करता है कि मैं अकेले कुछ नहीं किया हूँ, अगर आप लोग मुझे यहाँ तक आने नहीं देते, यानी नोट्स को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाते, तो हम कुछ नहीं कर पाते, तो ये सबकी विक्ट्री है। और यहाँ पर चर्चा एक ही चल रहा था, कमांडर zhou Yuan इनविंसिबल है। zhou Yuan की नज़रें मेनली गुआन किनलोंग पर फोकस थी क्योंकि उनकी ऑरा बहुत तेजी से नीचे जा रही थी, आखिरी सांस मानो चल रही हो। पर अब तो यहाँ पर एंसेस्ट्रल की का पावर था। जियांग जिंगलिन और लिफू मारे जा चुके थे, नहीं तो शायद उन्हें भी बचाया जा सकता। zhou Yuan गुआन किनलोंग की तरफ ये की को डायरेक्ट करता है और गुआन किनलोंग फील करते हैं कि अब ये जिंदा होने लगे, यानी सांस में अब सांस आने लगी थी। युवान इनके करीब आता है और किनलोंग युवान की बहुत तारीफ करते हैं और इस दौरान ये बोलते भी हैं कि मानना पड़ेगा, इसीलिए वू याओ पर ये शांत हो जाते। मतलब सीधा सीधा था कि वू याओ क्यों युवान को इतना एडमायर करती है। और युवान भी अब सबको बोलता है फिलहाल इस मौके का फायदा उठाओ और नासेंट सोल लेवल पे ट्राई करो ब्रेक थ्रू का, उसके बाद हम वेंस वगैरह बांट लेंगे। zhou Yuan पहले अपने नौ हेवनली क्लॉ सन को एक्टिवेट करना चाहता था क्योंकि अभी सात ही शायद एक्टिवेट है, उसके बाद ये नासेंट सोल के लिए ब्रेक थ्रू का ट्राई करेगा। अब zhou Yuan वो ब्लैक होल वाले एरिया में जाकर बैठ जाता है जहां पर नौ एंसेस्ट्रल की वेंस थे। बाकी लोग तो नहीं जा सकते थे क्योंकि वहां पर प्रेशर काफी ज्यादा था। इवन जियाटू भी शायद नहीं बैठ सकता था, पर zhou Yuan की जो बॉडी थी सेंट ग्लास बॉडी बदल गई थी, तो वो इन प्रेशर्स को झेल सकता था और उसके अपने भी तरीके थे।
अब ये एंसेस्ट्रल की को एब्जॉर्ब करने लगता है और अपने तीनों हेवनली सन्स में जो साथ साथ ड्रैगन क्लॉज थे उनकी तरफ इन्हें रीडायरेक्ट करने लगता है। समय बीतते जाता है और एक महीने निकल जाते हैं और हर एक दिन इन एक महीनों के अंदर में बहुत सारे लोगों ने नासेंट सोल लेवल पर ब्रेक थ्रू कर लिया था। अब जैसे नासेंट सोल लेवल में जो होता है ना, नासेंट सोर्स के एक हाइट होती है, तो अगर पाँच इंच से छोटी है तो उन्हें हम इनिशियल नासेंट सोर्स कहते हैं। फिर आता है एडवांस नासेंट सोर्स, जिसे हम ग्रेट नासेंट सोर्स भी कहते हैं, अगर पाँच इंच से ज़्यादा हो तो। फिर परफेक्ट नासेंट सोर्स, इसके लिए शायद सात इंच या उससे ज़्यादा। और नासेंट सोर्स की जो लिमिट होती है वो नाइन पॉइंट नाइन इंचेस होती है, यानी कोई शायद उससे ऊपर नहीं जा पाता। और ये भी कहा जाता है कि जो नाइन पॉइंट फाइव इंचेस के ऊपर चला गया वो आराम से सेंट एक्सपर्ट बन सकता है। अब इस समय बहुत सारे लोग देख रहे थे और छह माइटी ऑरास यहाँ पर फील की जा सकती थी। लोग कहते हैं कैप्टन बाई वगैरह अब लगता है ब्रेक थ्रू करने वाले हैं। सभी के ऊपर लाइट पिलर्स चमकती है। ये थे बाई जोलू, गुआन किनलोंग और बाकी लोग। गुआन किनलोंग का nascent source two point eight inches का बनता है, वहीं चू किंग का two point nine, captain Bai three inches, Su Yue three point five inches, Wu Yao three point six inches और जाओ Muchen चार इंचेस का नासेंट सोर्स बनाता है। सबसे ज़्यादा लोग कैप्टन चू किंग से प्रभावित होते हैं क्योंकि इनके पास उतने रिसोर्सेस नहीं थे, फिर भी ये इस लेवल पे है। इवन गुआन किनलोंग से तो स्ट्रॉन्गर ही है। और कांगजुआन हेवन वाले ये सोचते हैं कि zhou Yuan तो हमारी ही तरफ के, सु यूवे भी, इवन वू याओ भी। अगर ये कांगजुआन हेवन में होते तो कांगजुआन हेवन कितना स्ट्रांग होता। इधर ये छह लोग जाग चुके थे और एक दूसरे से नजरें मिलाते हैं। कैप्टन बाई के इमोशंस को देखा जा सकता था। पहले zhou Yuan ने इन्हें सरपास किया था, अब तो सु यूवे और बाकी लोग भी कर चुके थे। अब सभी की नज़र उस पर जाती है जहां पर zhou Yuan बैठा था कि इस बंदे का नासेंट सोर्स किस लेवल पे पहुंचेगा, क्योंकि अब उस ब्लैक होल की तरफ ये लोग देख पा रहे थे क्योंकि इनका पावर अब बढ़ चुका था। और कैप्टन बाई बताती है अगर zhou Yuan की फिजिकल बॉडी इतना स्ट्रांग नहीं होती तो शायद वो वहां पर सर्वाइव नहीं कर पाता। और ये बोलती है इसका नासेंट सोर्स कितना बनेगा। चूकिंग बोलते हैं मेरे हिसाब से पाँच इंच तो बनाएगा वो बंदा। पाँच इंच मतलब सीधा उसका पावर ग्रेटर नासेंट सोर्स पे पहुंच जाएगा या एडवांस नासेंट सोर्स। जाओ Muchen भी कहता है मेरे अब ये डिस्कशन कर रहे थे, वो ब्लैक होल में बंदा बैठा जो था वो अपनी आंखें खोलता है। इनको समझ में आता है कि शायद zhou Yuan अब शायद ब्रेक थ्रू करने वाला है। zhou Yuan के बॉडी से जो प्रेशर निकल रहा था बाकियों के मिले जुले प्रेशर से भी शायद ज़्यादा था। और zhou Yuan लगातार जेनेसिस की अपने सेंट ग्लास बॉडी के दम पर लोगों से ज़्यादा एब्जॉर्ब कर सकता था। पहले ही अपने हेवनली ड्रैगन क्लॉज को चमकाता है जो कि अब नौ पे पहुंच चुके थे। लोग अब इसके बारे में जान चुके थे कि हेवनली ड्रॉ क्लॉ क्या होते हैं, तो और ज़्यादा सरप्राइज थे। अब इसके हेवनली सन्स मर्ज होने लगते हैं। प्रोसेस के बारे में मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा कि यिन और यांग की यहाँ पर अब बैलेंस होने लगता है, तभी जाकर के बंदा नासेंट सोर्स को रिफाइन कर सकता है। युवान का जो डिवाइन ड्वेलिंग था अब उसमें पहले से भी ज़्यादा स्पेस आ चुका था, पहले से भी ज़्यादा टफ हो चुका था। हेवनली सन्स कंबाइंड हो चुके थे और एक नासेंट का सोर्स का बाउंड्री बनने लगता है। युवान के पास अब ये पूरा पावर कंट्रोल में था, नासेंट सोर्स बाउंड्री भी ये बना चुका था। चेहरे पर एक स्माइल था।
फिलहाल अगर ये कांगजुआन सेक्ट में जाए तो एक पीक मास्टर बन सकता है। अब zhou Yuan के सर के ऊपर नासेंट सोर्स चमकना शुरू होता है, जिसका हाइट था सिक्स पॉइंट थ्री इंचेस। लोग सरप्राइजिंगली इसे देख रहे थे कि पाँच इंच तक तो कह रहे थे कि मिनिमम पाँच जाएगा, पर छः लोगों ने शायद इतना भी नहीं सोचा था। तो युवान सीधा एडवांस नासेंट सोर्स में एडवांस कर चुका था। वहीं बाकी लोग जिन्होंने भी ब्रेक थ्रू किया था वो इनिशियल नासेंट सोर्स पे थे, चाहे वो वू याओ हो या जाओ Muchen वगैरह। हालांकि सभी का नासेंट सोर्स जैसे जैसे ये एडवांस करेंगे बढ़ेगा। युवान जानता था इसके बाद है परफेक्ट नासेंट सोर्स, फिर ये लॉ डोमेन स्टेज में जा सकता है। और ये सब इतना फायदा इसको इसके नाइन क्लॉज हेवनली सन के कारण हुआ था। अब ये अपने जेनेसिस की फाउंडेशन को फील करता है जो कि सीधा सत्तर बिलियन पे पहुंच चुका था। और अब ये जियाटू से मिले तो बस एक उंगली करे और वो मारा जाए। ये अपने इमोशंस को शांत करता है। और अब बारी थी नवो जो मेन एंसेस्ट्रल की वेन्स थे उन्हें डिवाइड करने का। ए आई किंग वगैरह आगे आते और zhou Yuan को एक कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन दे रही थी, क्योंकि इससे पहले लगा था कि गुआन किनलोंग सबसे स्ट्रॉन्गर होगा हुन युवान हेवन से, पर यह बंदा इस लेवल पे जाएगा किसी को नहीं लगा था। युवान फिलहाल इस डिस्कशन में पार्टिसिपेट भी नहीं करता। डिस्कशन खत्म होता है और हुन युवान हेवन को पहला और छठवां वेंस मिल जाता है, क्यानकुन हेवन को दूसरा, वानशौ को तीसरा, ऐसे करके कांगजुआन हेवन को भी पांचवा मिल जाता है। चूकिंग बहुत सेटिस्फाइड थे क्योंकि इन्हें लगा था कि इनको नौवां वेंस मिलेगा, बट पांचवा मिल गया, यानी उसका पावर भी बहुत ज़्यादा होता है। तो GuYuan हेवन का बैटल फाइनली खत्म हो चुका था और युवान इस बात पे एक्साइटेड था कि अब यहाँ से निकलने के बाद ये yaoyao को देख पाएगा। अब यहाँ पर एक स्पेशल डोमेन को दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारे सेंट एक्सपर्ट्स दोनों साइड के थे, सैक्रेड रेस और GuYuan हेवन, पांचों लोअर हेवन्स के। और जो भी अभी तक बैटल हुए थे लॉ डोमेन लेवल का या नासेंट सोर्स का या सेंट लेवल का, सब में सैक्रेड रेस को ही एडवांटेज मिला था। यहाँ पर जुआनजू भी खड़े थे और इनके बगल में चूकिंग लेडी चीजिंग भी, और चीजिंग कह रही थी इस बार सही नहीं लग रहा है, ज़्यादातर GuYuan का हेवन का बैटल डिसाइड हो चुका है। चार लेवल्स में बैटल थे, heavenly sun, nascent source, law domain और सेंट लेवल्स। सबसे ज़्यादा जो शेयर रहता है वो सेंट लेवल में रहता है चालीस परसेंट और बाकियों में बीस बीस परसेंट। बस अभी तक हेवनली सन लेवल का बैटल का डिसीजन आया नहीं था। सेंट लेवल का जो बैटल हुआ था उसमें बाईस परसेंट हिस्सा सैक्रेड रेस को मिला था और अट्ठारह परसेंट ह्यूमन रेस वालों को। लॉ डोमेन लेवल में टोटल बीस परसेंट हिस्सा होता है, उसका ग्यारह परसेंट सैक्रेड रेस और नौ परसेंट पांचों हेवंस को। सबसे खराब गया था नासेंट सोर्स लेवल का, उसमें बीस परसेंट में से पंद्रह परसेंट हिस्सा सैक्रेड रेस वाले ले गए थे, बस पाँच परसेंट ही पांचों हेवंस को मिला था। तो अस्सी परसेंट जो एंसेस्ट्रल की था वो डिसाइड हो चुका था और उसमें से अड़तालीस परसेंट सैक्रेड रेस को मिला था और पांचों हेवंस को बत्तीस परसेंट। तो पांचों हेवंस के लोग हेवनली सन्स को भी लेकर ज़्यादा उम्मीद में नहीं थे। और यहाँ पर एक सैक्रेड रेस, रेस के एक्सपर्ट काफ़ी तारीफ कर रहे थे अपने सैक्रेड रेस की कि शुरू से ही हम लोग ज़्यादा सुपीरियर हैं। पर दूसरी साइड से सुप्रीम सॉवरेन वानजू भी इसके सामने थे और कहते हैं हेवनली सन का बैटल खत्म नहीं हुआ है, स्टार सेंट थोड़ा जल्दी मत करिए। अब ये जो स्टार सेंट थे वो सैक्रेड रेस के बहुत पुराने सेंट हैं। स्टार सेंट हंसते हैं कि जब आउटकम आएगा ना तो तुम लोगों को मजा आएगा, क्योंकि इन्होंने बाउंड्री दिया है तो इन्हें तो पता ही रहेगा। और ये सीधा बोलते हैं कि इस बार हेवनली सन में पूरा बीस परसेंट हम लोग ले जाएंगे। अब ये सुन करके पांचों डोमेन्स वाले शॉक्ड हो जाते हैं कि तुम लोग ऐसा भी कर सकते हो, बाउंड्री वगैरह भी दे सकते हो। फिलहाल झगड़े की बात आती है पर ये लोग करते नहीं है। वहीं लेडी चीजिंग को काफ़ी गुस्सा आ रहा था क्योंकि zhou Yuan भी तो उस बैटल में गया है। जुआनजू कुछ बोलते नहीं, पर ये जानते थे कि zhou Yuan काफ़ी कैपेबल है, अगर वो सैक्रेड रेस से फाइट नहीं कर पाएगा तो वो सर्वाइव तो कर ही सकता है। अब यहाँ पर स्पेस में एक हलचल होती है और सभी की नज़रें वहाँ पे फिक्स हो जाती हैं। वहाँ एक डोर खुलता है और लोग बाहर आने लगते हैं। हेवनली सन लेवल का बैटल डिसाइड हो चुका था। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए वीडियो के साथ।